तो दोस्तो अगर यह होटल में बनती हैं तो आप इसमें बहुत सारे पैसे दोगे लेकिन आप घर में बना सकते और बिना मैदेगे तो आप घर के आटे से ही इसको बना के तयार कर सकते हैं तो मैंने एक रोटे में इसको कट कर लिया है और इसको फोल्ड करके दुबारा इसक further आफumba के लिए नोúp िंद नमक अपने डाले साले सोगे लिए विद दालए हरी मिर्च बिंद देना कि ढाले इसमें मैं डाल दिया हरा दन्यार, इसको पर्लेश मिक्स करने के लिए स्टाफिंग बना के तयार करेंगे अगर जो रोटी में पकाई थी पराटा उस पे तोड़ी ट्रमाटो सोस डालेंगे प्योंकि बच्चों के यह चीजिए बहुत जाद पसंद आती है तो इसको पूरे पर फैला लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे जो श्रॉफिंग मैंने बनाई तो एक साइड में रखेंगे और इसको आप फोल्ड कर देंगे और इसमें काफी चीज डलती है लेकिन डालना मत क्योंकि बच्छों के जितना हलका फूलका काना देंगे उतना ही उनके लिए बच्छों को बहुत जादा पसंद आएगा तो यह देखिए हम इसको ओलट पलट के अच्छे से से लोंगी तो दोस्तों यह आसान रेसिपीज होती है जो आप बना के बच्छों खुद भी खा सकते और बच्छों को भी बना के खिला सकते हों क्योंकि इसको बनाने में काफ होता है मैं लोगों को इसलिए शेयर करती हूं क्योंकि मैं इस परकारी बना के देती हूं बच्छों को तो यह बनने के रड़ी हो गया तो इसको आप चाहे तो कट भी कर सकते चाहे तो ऐसे फोल्ड करके खा सकते हो देगी कि इतना चासे समें चीज लग गया है तो धन्यव झाहे चाहे तो इबस गब का.